चलिए जी, आज एक बेहतरीन चैप्टर स्टार्ट करते हैं। उस चैप्टर का नाम है Input Tax Credit. और ये चैप्टर अपने आप में इतना बेहतरीन है, अगर ये चैप्टर किसी ने ढंग से नहीं पढ़ा, ये चैप्टर अगर किसी ने ढंग से नहीं पढ़ा तो भाई साहब उसके जो क्लाइंट्स हैं वो भगवान भरोसे। ये एक ऐसा चैप्टर है, हाँ, जिसे दिल बोला जाता है GST का। दिल, जिगर सब यही है, फेफड़े सब यही है, सब कुछ यही है। आईटीसी, Input Tax Credit. बात कर रहे हैं किसकी? Input Tax Credit, ठीक है ना। अब ये Input Tax Credit शॉर्ट में बोला जाता है आईटीसी। अब इस चैप्टर की खूबसूरती समझिए, ये एक ऐसा चैप्टर है जो बिजनेस को प्रॉफिट में ला सकता है और बिजनेस के प्रॉफिट को लॉस में बदल सकता है। तो जिस व्यक्ति का ये वाला चैप्टर सही नहीं है वो GST के अंदर बहुत ज्यादा तरक्की नहीं कर पाएगा। अगर तुम्हारा रजिस्ट्रेशन चैप्टर सही नहीं रहा था, कोई दिक्कत नहीं है, रजिस्ट्रेशन तो क्या हुआ कि किसी से भी करा लिया, कोई बात नहीं, आ गए रजिस्ट्रेशन करा के, जो गलती है अमेंडमेंट फाइल करके ठीक हो जाएगी। अगर तुम्हारा रिटर्न्स का चैप्टर सही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, गलती हो गई रिटर्न्स में ठीक हो जाएगी, थोड़ी सी दिक्कत है बस। लेकिन अगर तुम्हारा आईटीसी का चैप्टर ही सही नहीं है तो तुम तो डूबोगे जानी, और जिसका तुम काम कर रहे हो उसे भी ले डूबोगे। आधे से ज्यादा, ठीक है ना, आधे से ज्यादा केसेस में बिजनेस बंद हो जाते हैं इस चैप्टर से। तो इसकी नॉलेज होना बहुत जरूरी है। तो जब तक ये चैप्टर चलेगा, अगली तीन क्लास, चार क्लास, पांच क्लास, सावधान होके रहना, क्योंकि GST के अंदर जो सबसे ज्यादा नोटिस आते हैं वो इसी चैप्टर से आते हैं। इस चैप्टर की मेरे अगर कभी कोई पूछे तुमसे कि कपिल जैन के कौन कौन से चैप्टर फेवरेट हैं, तो सबसे फेवरेट मेरा रजिस्ट्रेशन हुआ करता था, रिटर्न्स मेरा फेवरेट हुआ करता था, और तीसरा chapter ITC is my favourite chapter. ये चैप्टर मेरे फेवरेट चैप्टर में से एक है। रजिस्ट्रेशन चैप्टर को पढ़ने के बाद मैंने जब से GST आया है तब से अब तक कम से कम दस लाख रुपए कमाए होंगे उस चैप्टर से, रिटर्न चैप्टर से बीस लाख कमाए होंगे, लेकिन आईटीसी चैप्टर से पचास लाख रुपए तो कमा लिए होंगे। सर ऐसा क्या है इस चैप्टर में सबसे ज्यादा नोटिस है? इस चैप्टर की नॉलेज ही आपको बचा सकती है। और सबसे ज्यादा हाई कोर्ट की जजमेंट्स इसके अंदर है।
अब इस चैप्टर को इस तरीके से पढ़ेंगे कि नोटिस आ जाएगा तो रिप्लाई कैसे करेंगे। तो सबसे पहले मैं तुम्हें इस चैप्टर का बेसिक बताता हूं। बेसिक जरा समझना, बेसिक बर्बाद कर दिया इस चैप्टर ने जिसे इसकी नॉलेज नहीं थी उसको लोगों को। चैप्टर का सिंपल सा बेसिक है, एक करोड़ रुपए का सामान खरीदा, एक करोड़ रुपए का सामान खरीदा, अट्ठारह लाख रुपए का आईटीसी लिया। आईटीसी का मतलब Input Tax Credit, कोई ऐसी चीज जिसका तुम्हें क्रेडिट मिलेगा जो तुम्हारी कॉस्टिंग का पार्ट नहीं बनेगा। एक ऐसी चीज जिसका तुम्हें क्रेडिट मिलेगा जो तुम्हारी कॉस्टिंग का पार्ट नहीं बनेगा। ठीक है, बिजनेसमैन ने पूछा कि मेरी कॉस्टिंग कितनी है, तो मैंने कहा साहब तुम्हारी कॉस्टिंग है एक करोड़, तुम्हारी कॉस्टिंग है एक करोड़, क्योंकि अट्ठारह लाख का मैं तुम्हें आईटीसी दिलाऊंगा, लॉ में लिखा हुआ है। बिजनेसमैन ने उस एक करोड़ के माल को एक करोड़ पांच लाख में बेच दिया, उस एक करोड़ के माल को एक करोड़ पांच लाख रुपए में बेच दिया और खुश हो गया ये सोचते हुए कि पांच लाख का प्रॉफिट हो गया, पांच लाख का प्रॉफिट हो गया, ये सोचते हुए माल को पांच लाख रुपए एक करोड़ पांच लाख में बेच दिया। आज के टाइम में जितने भी बिजनेस है पांच परसेंट मार्जिन होगा, दस परसेंट होगा, लेकिन बाद में उसे क्या पता चला कि ये आईटीसी मिलेगा ही नहीं। बाद में उसे पता चला ये आईटीसी मिलेगा ही नहीं, this will be a part of cost. एक करोड़ अट्ठारह लाख रुपए का, एक करोड़ अट्ठारह लाख रुपए का परचेज करा, एक करोड़ पांच लाख में माल बेच दिया, बर्बाद हो गया। और मजे की बात है कि उसे कब पता लगा कि ये माल इसका आईटीसी नहीं मिलेगा, जब उसने माल को बेच दिया उसके तीन साल बाद, उसके दो साल बाद, उसके एक साल बाद। अगर उसे पहले ही पता लग जाता, अगर उसे पहले ही पता लग जाता इसका आईटीसी नहीं है मिलेगा, तो वो एक करोड़ अट्ठारह लाख में खरीदता, एक करोड़ बीस में बेचता, बर्बाद नहीं होता। उसे दो साल तीन साल बाद बताया जा रहा है तुम्हें इसका आईटीसी नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? एक गलती हो गई छोटी सी, इसलिए नहीं मिलेगा। एक छोटी सी गलती हो गई इसलिए नहीं मिलेगा। अकाउंटेंट तुम्हारी रिटर्न फाइल करना भूल गया, प्रोफेशनल तुम्हारी रिटर्न फाइल करना भूल गया, आईटीसी नहीं मिलेगा तुम्हें। इसका तो आईटीसी मिलना ही नहीं था, गलती से ले लिया अकाउंट, बर्बाद हो जाएगा। साथ में इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, साथ में पेनल्टी भी देना पड़ेगा, और उसके बाद वो अपना घर मकान बेच देगा, फांसी लगा लेगा। बुरा मत मानना मेरी इस बात का, जो भी अकाउंटिंग प्रोफेशनल इस चैप्टर को पढ़े बिना किसी की अकाउंटिंग कर रहे हैं, उसकी रिटर्न भर रहे हैं, तो भाई साहब तुमने तो थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया, वो व्यक्ति बर्बाद हो सकता है। मेरे पास ऐसे ऐसे केस आते हैं, मेरे पे महाराष्ट्र से एक केस आया, मुंबई से, मुंबई की कंपनी बहुत बड़ी, दिल्ली का GST नंबर था, गलती कर दी छोटी सी। और वो गलती कब करी पता है? 2017 में, 2018 में। नुकसान कब हो रहा है? चार साल बाद। जब मैं सत्रह अट्ठारह में लोगों को बताता था तब मुझसे कहते थे छोटा बच्चा है ये तो, ये तो छोटा बच्चा है, इसे क्या पता। बुरा मत मानना, मेरे सीनियर मेंबर्स जितने भी थे वो मेरी बात मानते ही नहीं थे। अब भी कुछ चीजें बताऊंगा तुम मानोगे ही नहीं। कब मानोगे? चार साल बाद, जब पता लगेगा तुम्हें। समझ आई मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूं? तो जो मैं बता रहा हूं उसे मान लेना, नहीं तो तुम अपने क्लाइंट का बिजनेस बर्बाद कर दोगे। और अगर उसका बिजनेस बर्बाद हो गया तो वो तुम्हारी फीस तो देगा ही नहीं, तुम्हारा एक कस्टमर भी चला जाएगा। लेकिन जिस व्यक्ति को इस चैप्टर की अच्छी नॉलेज है वो अपने क्लाइंट्स को बुलंदियों पर ले जा सकता है और ओवर फीस चार्ज कर सकता है। मेरे पास कोई क्लाइंट आता है GSTR nine nine C भरवाने, वो कहता है साहब आपकी फीस ज्यादा क्यों है? मैंने कहा अच्छा ऐसा कर, फीस मत दे मुझे, जितना तेरा फायदा कराऊंगा उसका फिफ्टी परसेंट दे दियो, जितना तेरा फायदा कराऊंगा उसका फिफ्टी परसेंट दे दियो। कहता नहीं, क्योंकि उसे पता ही नहीं है कि मैं उसका फायदा पांच लाख भी करा सकता हूं। तो आप, ये एक ऐसा चैप्टर है जिससे बहुत फायदा हो सकता है, ये एक ऐसा चैप्टर है जिससे आप अपने क्लाइंट का नुकसान बचा सकते हो। कैसे? अब जब input tax credit की बात होती है तो इसमें लिखा जाता है कि ये जो मिलना था अट्ठारह लाख रुपए, पहली बात आप ये बताओ ये आपका राइट है या कंसेशन है? राइट और कंसेशन में अंतर समझते हो आप या नहीं समझते? पहले मैं input tax credit का चैप्टर शुरू करते ही तुम्हें ये नहीं बता रहा सेक्शन सोलह ये कहता है, सत्रह ये कहता है, अट्ठारह ये कहता है। मैं तुम्हें पहले बात पूछ रहा हूं, तुम्हारे को ये जो input tax credit मिलना है ये तुम्हारा जन्मसिद्ध अधिकार है या तुम्हें ये भीख के तौर पे मिल रहा है? अब विशाल रतन अग्रवाल जी कह रहे हैं, महेंद्र सिंह कह रहे हैं मेरा राइट है, ये मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, राइट है। गवर्नमेंट कह रही है अबे झूठ मत बोल, ये तेरा राइट नहीं है, ये भीख दे रहे हैं तेरे को, ये तेरे अधिकार नहीं है, कंसेशन है। सब लोगों को तो नहीं देते हम आईटीसी, सब लोगों को तो हम आईटीसी नहीं देते। आगे चल के तुम पढ़ोगे कि अगर तुम एग्जाम सप्लाई, अगर तुम एग्जाम सप्लाई कर रहे हो तो तुम्हें आईटीसी नहीं मिलता। तो अगर तुम्हारा अधिकार होता सबका, तुम्हारा अधिकार होता तो सबको मिलता ना।
तो ये अधिकार नहीं है, पहली बात ये समझ लो, ये कंसेशन है। जिस दिन जिस दिन ये प्रोफेशनल और असेसी ये सोचकर बिजनेस करेगा कि ITC is not my right, it is a concession, वो सक्सेस होगा। जिसने बोल दिया अरे गुप्ता जी, अरे शर्मा जी, राइट है आपका, हम दिला के रहेंगे, नहीं, नहीं मिलेगा। आईटीसी लेना GST में उतना ही कठिन है जितना पुरानी फिल्मों में गवाहों का अदालत पहुंचना था। समझ में आ रही है बात? पुरानी फिल्मों में गवाह अदालत पहुंचते पहुंचते दम तोड़ देता था, इसी तरीके से ये आईटीसी भी ऐसा ही है। तो पहली चीज समझ लो, ये आपका राइट नहीं है, कंसेशन है। लेकिन लॉ में लिखा हुआ है कि ये कंसेशन अगर तुम लॉ की कंडीशन सेटिस्फाई कर दो, अगर लॉ की कंडीशन सेटिस्फाई कर दो तब ये राइट बन जाएगा, तब ये राइट बन जाएगा, तब ये राइट बन जाएगा। समझ आई मेरी बात या नहीं? तो पहली बात आप इस चीज को समझो कि कंसेशन को राइट बनाने के लिए लॉ में जो कंडीशंस लिखी है उन्हें सेटिस्फाई करना जरूरी है। अब जब इससे हम कंडीशंस को सेटिस्फाई करने की बात होती है तो जो कंडीशन इसमें लिखी होती है, जो कंडीशन इसमें लिखी होती है, हर प्रोफेशनल उसे अपने तरीके से पढ़ता है, असेसी अपने तरीके से पढ़ता है। असेसी कहता है भाई साहब ये तो इम्पॉसिबल है, ये तो पूरी नहीं हो सकती। अबे भाई लॉ में लिखी हुई है तो पूरी करनी पड़ेगी, अगर तूने वो कंडीशन पूरी नहीं करी तो वो कंसेशन बन के रह जाएगा, अगर वो कंडीशन पूरी कर दी तो वो तेरा राइट बन जाएगा। समझ आई मेरी बात? मुझे याद है मेरी एंगेजमेंट हुई, मेरी एंगेजमेंट हुई दिल्ली में ही, ठीक है ना। मेरी वाइफ तो तुम्हें पता है कहाँ की है, पता है सबको या नहीं मेरी ससुराल कहाँ की है? हाँ ठीक है ना। ये कह रहे नहीं पता, प्रदीप बागजड़ी कह रहे नहीं पता, ये कह रहे गाजियाबाद, अरे नहीं यार तुम्हें पता ही नहीं है। हाँ भद्रक की है, देखो विश्वजीत नायक उड़ीसा की, हाँ देख रहे हो, ये रखते हैं, ये उड़ीसा वाले मेरा बहुत ध्यान रखते हैं, ठीक है ना। तो क्या हुआ, वो दिल्ली आ गई, एंगेजमेंट थी, दिल्ली आए वो भी और उनकी फैमिली भी। अब हमारी एंगेजमेंट क्या थी, शाम को छः बजे फिनिश हो गई।
सिक्स पी एम पर हमारी एंगेजमेंट फिनिश हो गई। भाई उन्होंने अपना एक होटल ले रखा था, वो वहाँ रुके थे, मैं अपने घर पे था। एंगेजमेंट फिनिश हो गई। हमारे जो पार्टनर हैं GST प्लेटफॉर्म वाले मनीष अग्रवाल जी, ठीक है, वो और उनकी वाइफ भी आए हुए थे हमारी एंगेजमेंट में, ठीक है। उन्होंने कहा यार कपिल डिनर पे चलते हैं कहीं। मैंने कहा चलो भाई डिनर पे चलते हैं। मैं चलने लगा, कह रहे मैडम को और ले लो सुमन को। मैंने कहा ये कैसे ले लूं इन्हें सुमन को? कह रहे यार एंगेजमेंट हो गई, अब तो तुम लेके जा सकते हो, ये तुम्हारा राइट है। मैंने कहा राइट है मेरा? मैंने कहा चलो मैं अपने राइट का यूज करता हूं। मैंने सुमन से कहा, अपनी वाइफ से, मैंने कहा डिनर पे चलना है कनाट प्लेस, आ जाओ तुम। कह रही नहीं ये राइट नहीं है, ये राइट ही नहीं है। मैंने कहा राइट कब बनेगा? कह रहे एक कंसेशन है, अगर मेरे मम्मी पापा ने बोला तो ले जाना, अदरवाइज राइट तो तुम्हारा है नहीं। राइट बनेगा मान लो कुछ कंडीशंस पूरी कर दो। मैंने अपने सास ससुर जी से बात करी, कह रहे भाई साहब देखो तुम सुमन को लेके तो जा सकते हो, लेकिन ये वादा करो कि 10 बजे से पहले तुम ले आओगे इसे, 10 पीएम से पहले तुम इसे ले आओगे। मैंने कहा डन। मैंने उन्हें डन करा, कंडीशन पूरी करी, उन्होंने सुमन को मेरे साथ भेज दिया। तो मैं आईटीसी लेके जा रहा था, ठीक है ना, मैं आईटीसी लेके जा रहा था। अब क्या हुआ, रास्ते में मिल गया जाम, ठीक है ना। अब रास्ते में मिल गया जाम, तो भाई साहब वो बज गए ग्यारह, ग्यारह पीएम हो गए। अब ग्यारह पीएम पे जब मैंने उन्हें छोड़ा तो जो मुझे राइट मिला था लेके जाने का, क्या वो राइट अब वो विड्रॉ कर लेंगे या नहीं कर लेंगे? क्या वो राइट विड्रॉ कर लेंगे या नहीं कर लेंगे? ठीक है ना। वापसी में जाम मिला था यार, डिनर तो हमने कर लिया था, वापसी में जाम मिला था। तो भाई जब इन्होंने मेरे को बोला कि ITC is your not a right, ITC is a concession and you have to fulfil certain condition, तो मैंने अगर वो कंडीशन फुलफिल नहीं करी तो आईटीसी मैं नहीं ले सकता, मुझे वापस करना पड़ेगा। उन्होंने कंडीशन डाल दी कि अगर तुम इसे 10 बजे तक नहीं लाए तो शादी कैंसिल। उन्होंने कंडीशन डाल दी। तो जो जिसे मैं अपनी वाइफ समझ रहा था, आईटीसी लेके जा रहा था, वो मुझे वापस करनी पड़ गई। समझ रहे हो या नहीं?
Are you getting my point? तो लॉ मेकर ने जो कंडीशन लिख दी वो condition you have to fulfil, नहीं तो तुम्हें वाई आईटीसी वापस करना पड़ेगा। अब तुमको सर क्या फर्क पड़ता है, 10 बजे से 11 बजे क्या फर्क पड़ता है? कह रहे फर्क यह पड़ता है कंडीशन थी, तुम्हें पहले ही बताया था। और मैं कह रहा हूं जाम लग गया सर, मैं तो आ ही रहा था, जाम लग गया, हार्ट अटैक आ गया, ये आ गया, वो आ गया, ये फलाना ढिंका। उसने कहा मुझे मतलब नहीं, मुझे मतलब नहीं है। लॉ में कंडीशन है कि कंडीशन पूरी करनी थी, अब तू ले गया, अब वापस कर। तो जब ये वापस करना होता है तब बड़ी दुखद सिचुएशन होती है, ठीक है ना। अब इन्होंने कहा ये तुगलक रूल है। अरे भाई अगर ये तुगलक रूल है तो तुम लोगों ने ही तो सांसद बना बना के पार्लियामेंट में भेजे, और इसी पार्लियामेंट ने ये एक्ट बनाया, और उसी एक्ट को पढ़कर हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं। अगर ये तुगलक रूल है तो सुप्रीम कोर्ट जाओ या धरने पर बैठ जाओ। तुगलक रूल है तो सुप्रीम कोर्ट जाओ या धरने पर बैठ जाओ। अगर वो कह दे हाँ ये रूल गलत है, तब तक इंतजार करो। तो यहां पर ध्यान रखना, कुछ चीजें ऐसी आएंगी। अब तुम्हारा मन क्या कह रहा है, अब उन्होंने एक कंडीशन डाल दी थी कि हम शादी नहीं करेंगे, वापस ले जाएंगे अगर तुम 11 बजे आए। ये रूल उन्होंने बनाया था, तो ये रूल गलत था या सही था? और अगर मैं 11 बजे आया 10 बजे के बाद और वो वापस ले गए, मेरी शादी नहीं हुई, तो ये सही बात है या गलत है? तुम्हें लगेगा गलत है कि नेचुरल जस्टिस डिनाई, ठीक है ना। लेकिन मैं तुम्हें वो नहीं पढ़ा रहा, मैं तुम्हें यही पढ़ाऊंगा कि लॉ में कंडीशन क्या है। अगर तुमने बार-बार नेचुरल जस्टिस की दुहाई दी, बार-बार तुम असेसी के फेवर में गए, तो तुम इस चैप्टर को पढ़ ही नहीं पाओगे, अच्छे से कर ही नहीं पाओगे, तुम्हारा क्लाइंट फंसेगा ही फंसेगा। क्योंकि इसलिए मैंने पहले ही क्वेश्चन पूछा था कि राइट और कंसेशन में अंतर बता लो, और तुम्हें मैंने ये पहले ही बताया था कि भाई देखो, ठीक है ना, इतना बेस्ट एग्जाम्पल मैंने तुम्हें दिया है वाइफ वाला, एंगेजमेंट वाला।
ठीक है ना। तो यहां पर इन्होंने जो कंडीशन लिखी है हम स्ट्रिक्टली उसे फॉलो करेंगे। अगर आप उसे फॉलो नहीं करते हो तो यू, अब वो कंडीशन इम्प्रैक्टिकल भी हो सकती है। अब उन्होंने बोला छह बजे लेके जा रहे हो, सात बजे तक आ जाना सीपी से डिनर करके। मैंने कहा भाई क्या कह रहे हो, सीपी जाना है, आना है, डिनर करना है, सात बजे तक कैसे आ जाऊंगा? कह रहे मत लेके जाओ, हमने तो लिखा हुआ है, जरूरी है सीपी लेके जाना, लक्ष्मी नगर में ही कर लो। तो उन्होंने जो कंडीशन लिखी है वो कंडीशन हमें फुलफिल करनी है। ये मत बोलना प्रैक्टिकली पॉसिबल हो या ना हो। समझ आई मेरी बात या नहीं? अब ये कह रहे हैं सर जब नया लॉ बनेगा तो तुम क्या करना, या तो मुझे फाइनेंस मिनिस्टर बना देना या तुम बन जाना, फिर नया लॉ जब हम लिखेंगे उसमें ठीक कर लूंगा मैं पूछ के। लेकिन अभी जब हम क्लास पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीजें, ठीक है ना, बहुत सारी चीजें ऐसी होगी जो लॉजिकल गलत होगी इस चैप्टर में। बहुत सारी चीजें लॉजिकल गलत होगी, तुम्हें लगेगा ये गलत है, बट आपको स्टिक रहना कि ये लो है, और आईटीसी को ये मानना है कि ये तुम्हारा राइट नहीं है, कंसेशन है, ये शर्तें पूरी करोगे तो मिलेगा। अब वो शर्तें ऐसी हो सकती हैं जैसा मैंने तुम्हें बताया कि छह बजे मैं लेके जा रहा हूं, सात बजे कह रहे वापस ले आइयो। समझ आई मेरी बात या नहीं? इसका मतलब वो क्या कहने जा रहे हैं, लेके ही मत जा। ये क्या कह रहे हैं, तू लेके ही मत जा। समझ आ रही है मेरी बात? तो वो चाहते हैं कि तुम आईटीसी ना लो, क्योंकि अगर तुम आईटीसी नहीं लोगे तो गवर्नमेंट का फायदा, और अगर तुम आईटीसी लेते हो तो गवर्नमेंट का नुकसान। तो गवर्नमेंट हर कदम पर यह चाहेगी कि तुम आईटीसी ना लो। अब इन्होंने बोला क्या हाई कोर्ट की जजमेंट हमारे फेवर में आएगी? मैं अभी एक केस में अभी दिल्ली में गया, मैंने बोला सर हाई कोर्ट की जजमेंट हमारे फेवर में, कह रहे अगेंस्ट में भी तो है, अगेंस्ट में भी तो है। तो जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की तुम बात करोगे तब तक तुम अपने क्लाइंट्स का बहुत नुकसान करा दोगे। तो पहले मैं तुम्हारी इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मेंटलिटी चेंज करना चाहता हूं। पहले मैं तुम्हारे माइंड पे वर्क करवाना चाहता हूं कि इस चैप्टर को पढ़ने से पहले अपने माइंड को ले आओ कि आईटीसी क्या है। समझ आई मेरी बात या नहीं? ठीक है। अब सुप्रीम कोर्ट को अगर कुछ गलत लगे वो बाद में ठीक कर दे, लेकिन अभी तक जो हम पढ़ेंगे जो लो है वो पढ़ेंगे। और ध्यान रखना, जब GST ऑफिसर के सामने तुम बैठोगे, GST ऑफिसर की इतनी पावर नहीं होती कि वो लॉ के अगेंस्ट जाके कोई डिसीजन दे दे।
वो लॉजिक के बेसिस पर डिसीजन नहीं दे सकता। वो जो डिसीजन देगा वो लॉ के बेसिस पर ही देगा, चाहे वो लोग गलत क्यों ना हो। लॉजिक के बेस पर जो डिसीजन देता है वो only on high court and supreme court, कि वहां पर वो कह देंगे कि भाई लॉजिकली असेसी की बात ठीक है, लॉ कुछ गड़बड़ लग रहा है। लेकिन देखो जितने भी हमारी ऑडियंस है यहाँ पर, जहां तक मुझे पता है उन सब की प्रैक्टिस क्या है, GST ऑफिसर तक, फर्स्ट अपील तक, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रिब्यूनल तक, बहुत कम लोग हो गए जिसमें आप हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जाते होंगे। तो हमारे को अपनी ऑडियंस को ध्यान में रख के बात करनी है। समझ आई मेरी बात या नहीं? ठीक है जी, क्लियर है? तो भाई मैं अपना इसी उससे बताऊंगा, भाई लॉजिक मुझे मत बताना, ऐसा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, वो लड़ना तुम हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। मैं जो तुम्हें बताऊंगा मैं इस लेवल पर बढ़ाऊंगा कि भाई साहब आप ऐसा मत करना, अगर ऐसा करोगे तो दिक्कत आ जाएगी। हाँ, कुछ हाई कोर्ट्स की जजमेंट है जिसे हम डिस्कशन करेंगे कि भाई अगर ऐसा हुआ तो आप इन चीज़ों को अपने फेवर में ला सकते हो, इसे कोट कर सकते हो, ठीक है जी। तो रेडी हो आप? रेडी हो आप? बोलो, आर यू रेडी? चलो सर, अगर आप रेडी हो तो पहली चीज जब हम बात करेंगे Input Tax Credit की, तो सबसे पहले हम समझेंगे कि भाई जो Input Tax Credit होता है वो है क्या, आईटीसी है क्या, आईटीसी बला क्या है। तो जब हम उसे पढ़ेंगे कि आईटीसी क्या है, तो आईटीसी जो है तीन चीजों पर हमें मिलता है। पहली चीज ये समझ लो, आईटीसी जो हमें मिलता है वो तीन चीजों पर मिलता है, जिसमें पहली चीज होती है इनपुट्स, दूसरी चीज होती है, ठीक है ना, इनपुट सर्विसेज, तीसरी चीज होती है कैपिटल गुड्स। एक मिनट रुकिएगा, क्या कर रहा है भाई तू?
कुछ नहीं।
करो ना फिर कुछ,
मैं आपको देख रहा था।
देख के क्या होगा इसे। तो तीन चीजों पे हमारा फोकस है, इनपुट, इनपुट सर्विस और कैपिटल गुड्स। इन तीनों का ही आईटीसी मिलता है। इन तीनों की टर्म्स को आपको अलग-अलग समझना होगा कि इनपुट अलग है, इनपुट सर्विस अलग है और कैपिटल गुड्स अलग है। तो अगर मैं बात करूं जो हम खरीद कर बेच रहे हैं या हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग में यूज कर रहे हैं, दैट इज कॉल्ड इनपुट्स। अपने कोई भी गुड्स या सर्विस देने के लिए हम कुछ भी यूज कर रहे हैं, किसी की service, that is input service. जिस चीज को हम कैपिटलाइज कर रहे हैं अपनी Balance Sheet में, वो कैपिटल गुड्स। ये एक सिंपल लेमैन लैंग्वेज है, अभी हम लॉ के अंदर की लैंग्वेज पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले एक बार हम जरा इसी को देख लेते हैं कि क्या है क्या नहीं है। चलो, तो सबसे पहले जब हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे ठीक है ना, Input Tax Credit की। तो जब हम Input Tax Credit आईटीसी की बात करते हैं तो इसकी जो डेफिनेशन है वो सेक्शन 2 क्लोज 63 में दी गई है। सेक्शन 2 क्लोज 63 में दी गई है। ये सारी डेफिनेशंस जो तुम्हें बताऊंगा पढ़ाऊंगा ये नोटिस के रिप्लाई में काम आनी है, तो ध्यान से पढ़ना। क्या लिखा हुआ है, input tax credit means the credit of input tax. कितनी बढ़िया बात लिखी कि Input Tax Credit का मतलब क्या है, means the credit of input tax. कि आईटीसी का मतलब वो है क्रेडिट ऑफ इनपुट टैक्स। मैंने पूछा इनपुट टैक्स क्या है, मैंने पूछा इनपुट टैक्स क्या है, तो उसने कहा उसकी डेफिनेशन जो लिखी हुई है वो सेक्शन 2 क्लोज 62 में लिखी है। मैंने कहा जरा बताओ इनपुट टैक्स क्या है फिर, तो उन्होंने मुझे बताया कि इनपुट टैक्स का मतलब क्या है, GST के एंगल से इनपुट टैक्स का मतलब क्या है। तो इन्होंने बोला कि भाई input tax in relation to a registered person. पहली बात इनपुट टैक्स का मतलब रजिस्टर्ड पर्सन के लिए ही है, means the CGST tax, SGST, IGST, UTGST, charge on any supply of goods और service, charge on any supply of goods और सर्विस। दोबारा से वर्ड को हाईलाइट करो, charge on any supply of goods और सर्विस, ठीक है ना, कि जो किसी सप्लाई पर चार्ज है किसकी, गुड्स और सर्विस की। अब लेट सपोज करो मैं तुम्हें डेफिनेशन पढ़ाकर आ चुका हूं गुड्स की और सर्विस की, ठीक है ना। अब हुआ क्या, अब हुआ क्या, मैंने क्या करा, मैंने तुम्हें यहां एक गाना सुनाया, मैंने तुम्हें चुटकुला सुनाया, मैंने तुम्हें कहानी सुनाई या गाना सुनाया। मैंने सोच रहा हूं कि अब तुम्हें एक गाना सुनाऊं, तो मुझे पता है कि गाना जो सुनाना है वो मेरा काम नहीं है, लेकिन तुम लोगों ने बोला सर आज एक गाना सुना दो। मैंने कहा यार मैं गाना सुनाऊंगा ना तो मेरे गाने सुनाने का पिछला एक्सपीरियंस ये रहा है कि जब भी मैं गाना सुनाता हूं तुम मंत्रमुग्ध हो जाते हो, मंत्रमुग्ध होकर तुम इतने खुश हो जाते हो, अपना मोबाइल निकालते हो, उसमें से मुझे पेटीएम कर देते हो, कोई 1100 रुपये कर देता है, कोई 500 रुपये कर देता है, ऐसे तुम लोग मुझे पेटीएम कर देते हो। पिछला एक्सपीरियंस बता रहा हूं, पिछले बैचों का। फिर उसके बाद मुझसे कहते हो कि सर हमें ना इसका GST का बिल दे दो, मैं तुम्हें इसका GST का बिल भी दे देता, तुम इसका आईटीसी ले लेते हो। तो क्या वो आईटीसी लेना सही है?
क्या वो आईटीसी लेना सही है? हाँ सर, हमने टैक्स दिया उसका आईटीसी ले लेते हैं, ठीक है। आंसर इज रॉन्ग। ये कहता आईटीसी तुम उसी का ले सकते हो जो कोई टैक्स चार्ज हुआ है एनी सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस। जो मैंने तुम्हें गाना सुनाया, अगर वो सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस ही नहीं है और सप्लायर ने गलती से उस पर GST लगाकर तुम्हें दे दिया, तो तुम कभी उसका आईटीसी ले मत लेना भूल से। लेकिन तुम लोग कभी भी अपने किसी क्लाइंट का ये चेक ही नहीं करते उसका आईटीसी लेते समय। तुम सिर्फ ये चेक करते हो टू बी में आ गया ले लो आईटीसी। अबे भाई टू बी में आ गया ले लो आईटीसी, वो तो अलग कंडीशन है, लेकिन इनपुट टैक्स की डेफिनेशन में ही नहीं आता वो। एक व्यक्ति को मैंने कैसा पागल बनाया तुम्हें पता है, ठीक है, उसे GST की नॉलेज नहीं थी, मैंने उसे पागल बनाया। मैंने कहा, उसने कहा सर आपकी लैंड खरीदनी है, मैंने कहा खरीद। मैंने उसे लैंड बेच दी पचास लाख रुपए में और उसके बाद उस पर नौ लाख रुपए लगा दिया GST. मैंने कहा कोई बात नहीं, तुझे आईटीसी मिल जाएगा इसका नौ लाख का। उसने कहा यार कपिल जैन कह रहा है तो मिल ही जाएगा। मैंने उसे नौ लाख रुपए GST लगा के दे दिया, बिल बनाकर दे दिया। अब बताओ क्या उसे आईटीसी मिल जाएगा उस नौ लाख का? लैंड बेची है पचास लाख की, क्या उसे आईटीसी मिल जाएगा? टू बी में आ रहा है, जीएसटी आर वन में डाल दिया मैंने, टू बी में आ रहा है, मिल जाएगा? आंसर इज नो। क्योंकि भाई आईटीसी का इनपुट टैक्स का मतलब क्या होता है? Charge on any supply of goods और सर्विस। उसने तो ना गुड्स लिया ना सर्विस लिया, वो तो शेड्यूल थ्री की आइटम थी। मैं बहुत लोगों को पागल बनाता हूं पेट्रोल पंप पे, ठीक है ना, पेट्रोल खरीद के लाके दे देता हूं किसी को, दस हजार का GST ले लेता हूं। वो कह रहा भाई साहब मतलब ही नहीं है, शराब पर GST ले लिया किसी ने तुमसे, आईटीसी लोगे? आंसर इज नो। क्योंकि आईटीसी लेने की मैं तुम्हें सौ कंडीशन बताऊंगा, समझ गए मेरी बात को? पचास कंडीशन बताऊंगा, सारी फुलफिल करनी है। और पहली कंडीशन यहां से शुरू हो रही है। पहली कंडीशन क्या कह रही है कि इनपुट टैक्स वही है जो कि टैक्स चार्ज हो एनी सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस। तो जब भी किसी बिल का आईटीसी लो तो पहले चेक कर लेना यह सप्लाई होना चाहिए और गुड्स और सर्विस होना चाहिए। समझ आ गई कहानी यहां तक? कहानी यहां तक समझ आई या नहीं बोलो?
बोलो कहानी यहां तक समझ आई या नहीं? हाँ सर समझ आ गई। फिर उसके बाद क्या कहता है, एंड इंक्लूड्स, कह रहा है ये जो मैंने बताया ये है और साथ में इन चीज़ों को भी आईटीसी में इंक्लूड करना। मैंने कहा कौन सी चीज़ें? कह रहा है integrated goods and service tax charge on import of goods, कि अगर तुम इंपोर्ट ऑफ गुड्स करके लाते हो और उस पर आईजीएसटी पे कर कर आ रहे हो तो वो आपके इनपुट टैक्स में आएगा, तो आप उसका आईटीसी ले लेना। जो आपने सेक्शन 9394 में आरसीएम पे किया है, जो आपने सेक्शन 9394 में आरसीएम पे करा है वो भी इनपुट टैक्स है। अगर आपने सेक्शन 5 में आईजीएसटी के सेक्शन 5 में 5354 मतलब आईजीएसटी में आरसीएम पे करा है तो उसका भी आप आईटीसी ले लेना, ठीक है ना। अगर आपने किसी स्टेट के 9394 में टैक्स पे करा है उसका भी आप आईटीसी ले लेना। मैंने कहा ठीक है। The tax payable under the provision of, अगर आपने यूटीजीएसटी में 9394 में कोई आरसीएम पे करा है उसका भी आईटीसी ले लेना। समझ में आई? लेकिन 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 but does not include the tax paid under composition scheme. लेकिन अगर तुमने कंपोजिशन स्कीम में कोई टैक्स पे करा है उसका आईटीसी नहीं मिलेगा, तो वो इनपुट टैक्स की डेफिनेशन में नहीं आता। चलो यहां तक क्लियर हुआ? एक क्वेश्चन पूछ लूं, तुम क्या करते हो? तुम बेचते हो कोल, कोयला। मान लो कोयले पे लगता है सेस, सेस पता है ना तुम लोगों को? 7 3 एंड 4 का मतलब जो, जो आरसीएम जो है, जो आरसीएम का सेक्शन सीजीएसटी एक्ट में 9394 है, आईजीएसटी एक्ट में 5354 है। अगर आप कभी यूटीजीएसटी एक्ट खोलोगे किसी भी स्टेट उसका यूनियन टेरिटरी का, वहां पे 7374 है। कोल पे लगता है सेस। कोल वाले ने एक ट्रक खरीदा कोल को इधर से उधर लाने के लिए, उस ट्रक पर भी लगकर आया सेस। अब बताओ ये क्या सेस इनपुट टैक्स है? क्या ये सेस इनपुट टैक्स है? और अगर इनपुट टैक्स नहीं है तो क्या इसे इसका आईटीसी मिलेगा इस कोल की पेमेंट के लिए? तुम कह रहे हो नो। चलो किसी ऐसे व्यक्ति का काम करा है, तंबाकू वाले का काम करा है तुमने? तंबाकू बीड़ी सिगरेट वाले का काम, तो इसका मतलब क्या होता होगा? उस पर सेस लगकर आता होगा, उसका आईटीसी नहीं मिलता होगा और आउटपुट टैक्स देना पड़ता होगा, ऐसा होता होगा।
बोलो क्या लगता होगा तुम्हें सेस के केस में? सेस मिलता है लेकिन वो तो इनपुट टैक्स है ही नहीं। इनपुट टैक्स की डेफिनेशन में है क्या? अनुज मिश्रा कह रहे हैं सेस मिलता है तो इनपुट टैक्स की डेफिनेशन में तो नहीं है। आउटपुट पर भी सेस लगेगा, हाँ लगेगा आउटपुट पर भी टैक्स, लेकिन इनपुट टैक्स है या नहीं है? कोल्ड ड्रिंक के ऊपर सेस होता है तो आईटीसी मिलेगा या नहीं? या सेस वाले सिर्फ पे करते हैं, आईटीसी नहीं लेते? बोलो फटाफट। आईटीसी मिलेगा लेकिन आईटीसी में लिखा ही नहीं इनपुट टैक्स में। हाँ फिर कैसे मिलता है? बोलो अभिमन्यु, बोलो अर्जुन, लगाओ दिमाग। ये कह रहे ओनली पे करते। हाँ ये निकल के आए अर्जुन, वीरेंद्र प्रसाद। तो वीरेंद्र प्रसाद बिल्कुल सही निकल कर आए कि सीजीएसटी एक्ट के अंदर सेस Input Tax Credit नहीं है। Cess is not a input tax. CGST act के अंदर cess is not input tax, ये इनपुट टैक्स है कंपनसेशन सेस में। किसमें है जी? कंपनसेशन सेस में। तो इसलिए अगर तुम नॉर्मल इंसान हो, तुम्हारे आउटपुट पर सेस नहीं है और इनपुट पर सेस है, तो तुम्हें सेस का आईटीसी मिलेगा ही नहीं, कभी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर तुम आउटपुट पर भी सेस है और इनपुट तुमने सेस का लिया है तो उसका आईटीसी मिल जाएगा। ये वाली बात कंपनसेशन सेस में लिखी है। ये वाली बात किसमें लिखी है? कंपनसेशन एक्ट में। तो सीजीएसटी एक्ट में compensation cess is not a input tax. समझ आई? लेकिन जैसे ही तुम्हारे आउटपुट पर, जैसे ही तुम्हारे आउटपुट पर कंपनसेशन सेस लग जाता है, तुम कंपनसेशन सेस तुम पर एप्लीकेबल हो जाता है, तो वहां का एक्ट तुम पर लग जाता है कंपनसेशन सेस, और उसका आईटीसी आप ले लेते हो। समझ आई या नहीं? बोलो बोलो बोलो। चलो, अरे अभी एडजस्ट वाली छोड़ो, हाँ बिल्कुल एडजस्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। ये कह रहे रिपीट कर दो, मेरा गला बैठ गया, इतनी तेज आवाज में बोलता हूँ, पड़ोसी जो है ना, मैंने कल देखा क्लास से बाहर निकलकर चार स्टूडेंट बैठे हुए। मैं कहा भाई तुम यहाँ क्या कर रहे हो? कह रहा तुम पढ़ाते हो ना, हम यहीं पे बैठ के सुन लेते। पढ़ाते हो तुम यहीं बैठ के सुन लेते, फीस बच जाती है हमारी, ठीक है ना। तुम कह रहे हो रिपीट कर दो, ठीक है ना। तो रिपीट करना क्या है कि इनपुट टैक्स की डेफिनेशन पढ़ो। इनपुट टैक्स में सेस नहीं लिखा हुआ, लेकिन सेस का आईटीसी किसे मिलता है? जिसकी आउटवर्ड लाइबिलिटी पे सेस है, ठीक है जी।
क्लियर है? बाकी सबके लिए cess is a part of cost, ठीक है। अगर आपके आउटपुट पे है तो आपको मिलेगा, क्योंकि ये कंपनसेशन सेस में इनपुट टैक्स है। चलो अब तीन चीजों की डेफिनेशन और पढ़ रहा हूं, इनपुट, इनपुट सर्विस और कैपिटल गुड्स, क्योंकि इन्हीं पर आईटीसी मिलेगा। अब ये कह रहे हैं सर, अरे भैया पहली बात ये बताओ, जब भी कभी आरसीएम लगेगा इंपोर्ट ऑफ सर्विस पर, जब भी कभी आरसीएम लगेगा कौन से सेक्शन में लगेगा? फटाफट से बोलो। इंपोर्ट ऑफ सर्विस पर अगर आरसीएम लगेगा तो कौन से सेक्शन में लगेगा? बोलो। इंपोर्ट ऑफ सर्विस पर अगर आरसीएम लगता है तो कौन से सेक्शन से लगेगा? फाइव से लगेगा, फाइव थ्री फोर से लगेगा तो वो भाई इनपुट टैक्स का पार्ट होगा महेश जी। चलो अब हमें तीन चीजों को और पढ़ना है, इनपुट, इनपुट सर्विस और कैपिटल गुड्स। देखो भाई मैं सेक्शन सोलह शुरू नहीं कर रहा, मेरी बात को समझना, क्योंकि तुम सेक्शन सोलह को दस बार चाहे पढ़ चुके हो, लेकिन एक बार इन्हें पढ़ना जरूरी है। इनपुट का मतलब क्या है? Input means any goods other than capital goods. Input means any goods other than capital goods used or intended to be used by a supplier in the course of furtherance of business. Input means any goods other than capital goods used or intended to be used by a supplier in the course of furtherance of business. चलो ये मेरा चश्मा है, पहले मैं नहीं लगाता था, अब लगाता हूं। पहले मैं नहीं लगाता था, अब ये चश्मा लगाता हूं। ये चश्मा खरीद के लाया मैं पचास हजार का, ठीक है ना, उस पर नौ हजार रुपये GST लगा। क्या वो इनपुट में आएगा या नहीं? क्या वो इनपुट में आएगा या नहीं? आईटीसी लूं या नहीं लूं? बोलो फटाफट। ये कह रहे यस आएगा, अभिषेक यादव कह रहे नहीं आएगा। अब मैं अपने आसपास की सारी चीजें चेक कर लेना, सब पे पूछूंगा, ठीक है ना, और ये लिस्ट बनाते रहना। आईटीसी मिलेगा चश्मे पर या नहीं मिलेगा? हैं? ये कह रहे सर इसलिए नहीं मिलेगा, use by supplier in the course of furtherance of business. मैं कह रहा मैं चश्मा पहनता ही नहीं, मेरे फोटो देखो कभी भी बिना चश्मे के मिलेंगे, जब ये पढ़ाता हूं तभी पहनता हूं यार, चश्मा जब तुम्हें पढ़ाता हूं तभी पहनता हूं मैं, बाकी मैं पर्सनल लाइफ में पहनता ही नहीं चश्मा।
अब ये कह रहे फर्दरेंस ऑफ बिजनेस प्रूव करो। हाँ, तो अब यह बात आ गई प्रूव की। तो तुम्हारे को आईटीसी के सामने लिख लेना, मैं आईटीसी को मानता हूं क्या? माता सीता। आईटीसी को क्या मानना है? माता सीता। माता सीता को अग्नि परीक्षा देनी होगी, प्रूव करना होगा, तभी भगवान राम कहेंगे हाँ ठीक है। समझ आई मेरी बात या नहीं? तो अब ये आपको प्रूव करना पड़ेगा कि भाई ये जो चश्मा है, ये जो कपड़े हैं, मैं जब क्लास में आता हूं तुम्हें बस ऐसे तभी कपड़े पहनता हूं, नहीं तो मैं तो एक लोअर में घूमता रहता हूं। अब कपड़े लेके आ गया मैं कहां से, रेड टेप, वहां पे GST नंबर डाल दिया मैंने। तो क्या लिखा है कि input means, input means any goods other than capital goods or used or intended to be used by a supplier in the course of furtherance of business. तो जो भी तुमने खरीदा वो तुम्हें प्रूव करना पड़ेगा कि वो सप्लायर ने यूज करा हो किसमें, फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। इसी तरीके से इनपुट सर्विस है, means any service used or intended to be used by supplier in the course of furtherance of business. तुम बताना मुझे, मेरी टीम ने मुझे बोला, मेरी टीम ने मुझे बोला अभी सेक्शन सत्रह वत्रह पे मत जाना, अभी सिर्फ ये बोलना कि इनपुट सर्विस है या नहीं। मेरी टीम ने मुझे ये बोला कि सर आपका जो चेहरा है, मैं कह रहा ये इतना काला क्यों आ रहा है, कह रहे सर तुम्हारा चेहरा ही ऐसा है, क्या करें। मैं ब्यूटी पार्लर में गया, मैं ब्यूटी पार्लर में गया और मैंने कहा रगड़ दे भाई साहब, एक आध छील भी दे तू, लेकिन चेहरा कर दे गोरा एकदम। क्लास में बच्चे देख के खुश हो जाए, और उसने वो कर दिया। उसने मेरे से लिए बीस हजार रुपये। तुम्हारे हर बैच में, हर बैच को शुरू करने से पहले मैं चेहरे पे करवाता हूँ ये बीस हजार रुपये लिए, ठीक है ना। अब ये बताओ क्या वो इनपुट सर्विस है? बोलो बोलो, क्या वो इनपुट सर्विस है? ये कह रहे नहीं है। तो इनपुट सर्विस अभी विशाल रतन अग्रवाल जी मैंने पहले ही बोल दिया था सेक्शन सत्रह मतलब लाओ, अभी अभी फोकस करो सिर्फ इनपुट सर्विस पे, क्या वो इनपुट सर्विस है या नहीं है।
ये कह रहे फिल्म एक्टर के लिए है प्रदीप बागड़ी जी। अबे ये भी तो फिल्म है भैया जी, वो तो एक साल में दो फिल्म लाते हैं, मैं एक साल में तीन तीन घंटे की, ढाई ढाई घंटे की पचास फिल्में बनाता हूँ, समझ रहे हो या नहीं? तो अगर फिल्मी एक्टर के लिए इनपुट सर्विस है तो मेरे लिए भी इनपुट सर्विस होनी चाहिए। तो यहां पर आपको समझना है कि इनपुट सर्विस वही क्वालिफाई होगी जो तुम्हारी intended to be used by supplier in the course of furtherance of business. तो आपको जो भी सर्विस ले रहे हो ये चेक करना कि वो फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है या नहीं है। तो दोनों डेफिनेशन में कॉमन क्या है कि भाई in the course of furtherance of business होना चाहिए। Same thing in capital goods, means goods the value of which is capitalize in the books of account. Capital goods वही होगा जो आपने उसे कैपिटलाइज कर दिया अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में, person claiming the ITC and which are use और इंटेंडेड टू बी यूज। तो तीनों डेफिनेशन से एक कॉमन चीज निकल कर आई कि जहां पर फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं होगा, जहां पर फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं होगा वहां पर आईटीसी मिलेगा ही नहीं। पहली चीज ये समझ लो, वो बेसिक डेफिनेशन ही क्वालिफाई नहीं करेगा। और बिजनेस क्या होता है उसके लिए तुम्हें बिजनेस की डेफिनेशन पढ़नी है। थोड़ी बड़ी डेफिनेशन है, थोड़ी बड़ी डेफिनेशन है, तो एक बार इसे घर से पढ़ लेना, ठीक है ना, तो वो बिजनेस की डेफिनेशंस आपको क्लियर हो जाएगी। समझ आई यहां तक ये चीजें? ठीक है, तो अभी आगे आज ही कंटिन्यू करें या नेक्स्ट क्लास बोलो? चलो तो आगे हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, लेकिन जो आईटीसी पढ़ेंगे पूरे मन से पढ़ेंगे, ठीक है ना, पूरे डीप में जाएंगे, ठीक है, हर चीज का आईटीसी का एनालाइज करेंगे, ठीक है ना, कि किस पे मिलेगा किस पे नहीं। चलो तो आज की क्लास को हम यहीं ऑफ करते हैं, आज की क्लास को हम यहीं ऑफ करते हैं, ठीक है जी।